नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि बड़ी खबरें आप तक सबसे पहले पहुंचें। और अगर आप भी इंडिया गठबंधन का समर्थन करते हैं तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। पहली बड़ी खबर निकल के आ रही है इस समय की बिग breaking news. Madhya Pradesh में सियासी तापमान बढ़ता ही जा रहा है। देश के बड़े-बड़े दिग्गज अपनी पार्टी के चुनाव प्रचार में व्यस्त हैं। इसी क्रम में पीएम मोदी भी पहुंचे और उन्होंने चुनाव प्रचार की कमान संभाली। लेकिन दोस्तों, पीएम मोदी ने संबोधन के दौरान कुछ ऐसा कह दिया, उनकी जुबान फिसल गई कि सोशल मीडिया पे उनका बयान यहां पे ट्रेंड कर रहा है। जी हां दोस्तों, चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने बीजेपी की जगह congress के पक्ष में मतदान करने की बात कह दी। गौरतलब है कि पीएम मोदी अपने भाषण में ज़्यादातर congress शब्द का इस्तेमाल करते हैं, यहां तक कि वह 70 से 80 बार congress बोलते हैं। और इसी क्रम में उनकी जुबान फिसली, उन्होंने बीजेपी की जगह congress के पक्ष में मतदान करने की बात कह दी। और वहीं पीएम मोदी के इस बयान के बाद सोशल मीडिया यूजर्स भी कह रहे हैं कि हाँ, आपने बिल्कुल सही बात कही है, आज आपने सच बोल ही दिया। गौरतलब है, इससे पहले बीजेपी नेता केंद्रीय मंत्री सिंधिया भी यहाँ पे पंजे का बटन दबाने की अपील कर चुके हैं। वह भी बोल चुके हैं, जवान फिसली थी कि congress को वोट दीजिए, जबकि वह खुद ही बीजेपी पार्टी में हैं। आप सभी भी अपनी राय इस खबर को लेकर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए, आप किस पार्टी के समर्थन में हैं। बड़ी खबर निकल के आ रही है। जी हां दोस्तों, गुजरात हाई कोर्ट से अपडेट है। पीएम मोदी की डिग्री मामले पर सीएम केजरीवाल की याचिका खारिज। जैसा अंदेशा था वैसा ही देखने को मिला है। गुजरात हाई कोर्ट ने सीएम केजरीवाल की उस याचिका को खारिज कर दिया जिसमें प्रधानमंत्री मोदी की डिग्री के बारे में जानकारी प्रदान करने संबंधित निर्देश देने की बात कही गई थी। देख सकते हैं, गुजरात हाई कोर्ट ने पीएम मोदी की शैक्षणिक डिग्री का खुलासा न करने के खिलाफ आम आदमी पार्टी के संयोजक और सीएम केजरीवाल की समीक्षा याचिका खारिज कर दी है। अब कोई जांच पड़ताल नहीं होगी, यानी कि पीएम मोदी की डिग्री पर दोस्तों जो सवाल उठाए थे सीएम केजरीवाल ने, उन्हें खारिज कर दिया गया है। ये बड़ी खबर निकल के आई है। एक और अपडेट की तरफ चलते हैं। मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने दिया है बड़ा आदेश, स्पेशल कोर्ट बिठाओ, एक साल में सभी मामले निपटाओ। सांसदों विधायकों की अब खैर नहीं, सीजेआई का चला है डंडा। सांसदों विधायकों पर 5175 मामले, कई तो पाँच पाँच साल से पेंडिंग है। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्टों को अपने अपने राज्यों में निर्वाचित पार्षदों, सांसदों और विधायकों के खिलाफ लंबित मामलों के शीघ्र निपटान के लिए स्वतः संज्ञान कार्रवाई शुरू करने का निर्देश दिया है।
आप सभी को बताते चलें, सीजेआई की अध्यक्षता वाली पीठ एक यहाँ पे जनहित याचिका पे सुनवाई कर रही थी। सुप्रीम कोर्ट द्वारा इन अदालतों के मुख्य न्यायाधीशों को मामलों के निपटारे की निगरानी करने के लिए कहा गया है। सीजेआई को एक साल यहाँ पे पद संभाले हो गया है। जी हाँ दोस्तों, अभी एक साल वह इस पद पे और बने रहेंगे। उनका कार्यकाल कुल मिला के दो साल का था, जहाँ पर एक साल उन्होंने पूर्ण किया है और इस मौके पे उन्होंने ये बड़ा आदेश जारी किया है कि स्पेशल कोर्ट बिठाओ, एक साल में कैसे भी करो, इन मामलों को निपटाओ। सांसदों विधायकों पे जो केस हैं वह लंबित चल रहे हैं, मामले दबे पड़े हैं, लेकिन अब जल्द से जल्द सुनवाई देखने को मिलेगी इन मामलों पर। बिहार विधानसभा से सर्वसम्मति से पास हुआ है आरक्षण संशोधन विधेयक, पचहत्तर फीसदी आरक्षण का किया गया प्रावधान। दोस्तों, इस समय की बिग Breaking News बिहार से निकल के आ रही है। बिहार विधानसभा में आज आरक्षण विधेयक 2023 पेश किया गया, जिसे सर्वसम्मति से पास कराया गया। इसमें आरक्षण का दायरा बढ़ाया गया है। राज्य के मुख्य विपक्षी दल बीजेपी ने भी बिल को अपना समर्थन दिया है। और वहीं दोस्तों, इस पूरे मामले के बाद बिहार विधानसभा के बाहर आकर बीजेपी के विधायकों ने बयानबाजी की है, जिस पर तेजस्वी यादव का बयान निकल के आया। उन्होंने कहा कि बीजेपी विधानसभा में पास हुए बिल से लोगों का ध्यान भटकाना चाहती है, भले ही उन्होंने सदन में यहाँ पे समर्थन दिया हो, लेकिन इनका असली चेहरा और ही कुछ है। ये लोग बिहार की जनता का ध्यान भटकाना चाहते हैं। ये अपडेट इस समय की निकल के आई है। इसी के साथ एक और अपडेट की तरफ चलते हैं। तेलंगाना में congress की सुनामी, बनेगी पूर्ण बहुमत की सरकार, बीजेपी की बी टीम भी होंगी बाहर। आयकर विभाग के छापे हैं इसका संकेत। रेवंत रेड्डी ने बीजेपी बीआरएस पे साधा है निशाना। तेलंगाना प्रदेश congress कमेटी के अध्यक्ष ए रेवंत रेड्डी का दावा है कि राज्य में congress की सुनामी चल रही है। उन्होंने कहा, congress के नेताओं पर छापेमारी इसके संकेत हैं। congress प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि बीजेपी बीआरएस नेताओं के घर पे IT छापे क्यों नहीं डाल रही है। उन्होंने कहा कि ये छापे तेलंगाना में congress की सुनामी का संकेत है। congress पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने जा रही है। बीआरएस और एमआईएम और बीजेपी ये सब एक ही टीम है, इसीलिए IT इन पे कार्रवाई नहीं कर रही है। congress की सुनामी को ये लोग रोकने की तरकीब लगा रहे हैं, लेकिन इनकी हर तरकीब नाकामयाब होगी। congress पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी। दोस्तों, आप लोग सहमत हैं तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, समर्थन दर्ज करवाइए। एक और अपडेट आ रही है। ईडी सीबीआई की कार्रवाई लगातार जारी है। ज़्यादातर चुनावी राज्यों में ऐसा देखने को मिल रहा है। वहीं अब मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने एक चुनावी सभा के दौरान केंद्र की मोदी सरकार पर जोरदार हमला बोला है।
सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि PM Modi गारंटी दे रहे हैं, छत्तीसगढ़ में घोषणा कर रहे हैं, लेकिन PM Modi की गारंटी पे जनता कैसे करे भरोसा। ठगी की विद्या में माहिर बीजेपी है, इसीलिए उन्होंने यहाँ पे स्पष्ट तौर पर कहा है कि ये लोग केंद्र की सत्ता में आने पर भी तमाम वादे कर रहे थे, लेकिन इन्होंने एक भी वादा पूरा नहीं किया, क्योंकि ये लोग ठगी की विद्या में एकदम माहिर हैं। सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि मोदी सरकार ने पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस, तेल, दाल, चावल का दाम बढ़ाया। हमारा उद्देश्य जनता को महंगाई से राहत देना है। यहाँ पर देख सकते हैं जोरदार तरीके से सीएम भूपेश बघेल ने घेरा है केंद्र की मोदी सरकार को। ईडी के सामने पेश हुए हैं अभिषेक बनर्जी, 6000 पन्नों का जवाब सौंपा है। पश्चिम बंगाल के चर्चित शिक्षक भर्ती घोटाले में टीएमसी के सांसद और सीएम बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी ईडी के सामने पेश हुए हैं। उन्हें ईडी ने समन भेज के बुलाया था और वह इस पूछताछ में शामिल हुए हैं। ईडी के क्षेत्रीय कार्यालय के बाद जब वह बाहर निकल के आए, उन्होंने मीडिया कर्मियों से बात की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि मैंने जांच में सहयोग किया है, मेरे पास छिपाने के लिए कुछ भी नहीं है। उन्होंने कहा कि ईडी के जितने सवाल थे मैंने उन सभी का जवाब दिया है। अगर ईडी फिर समन भेजकर बुलाती है तो मैं फिर जाऊंगा। यहाँ पर अभिषेक बनर्जी ने ईडी को 6000 पन्नों में अपने जवाब सौंपे हैं। दोस्तों देख सकते हैं जिन राज्यों में विपक्षी दलों की सरकार है वहां पे ईडी सीबीआई ज़्यादा ही कार्रवाई कर रही है और किसी भी बीजेपी शासित राज्य में इस प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। स्पष्ट है कि यहाँ पे बदले की राजनीति की जा रही है, प्रतिशोध की राजनीति देखने को मिल रही है। एमपी में राहुल ने झोंकी है ताकत, कहा सबसे पहला होगा कदम जातीय जनगणना। मध्य प्रदेश में चुनाव प्रचार लगातार जारी है। 17 नवंबर को चुनाव होना है। चुनाव नजदीक आते ही सभी नेता सक्रिय हो गए हैं। स्टार प्रचारक congress के मैदान में है इस समय। राहुल_गाँधी, प्रियंका गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे चुनावी मैदान में बने हैं। वहीं बीजेपी पर निशाना साधते हुए राहुल_गाँधी ने कहा कि बीजेपी एक जाति को दूसरी जाति से लड़ाने का काम करती है। इतना ही नहीं, बीजेपी नफरत फैलाती है। राहुल_गाँधी ने कहा कि एक सरकार गरीब किसानों की मदद करती है, लेकिन इनमें यह भाव है ही नहीं। राहुल_गाँधी ने कहा कि हमारी सरकार अगर केंद्र में बनती है तो सबसे पहला काम होगा जाति जनगणना कराना और एमपी में बनती है तो वहां भी जाति जनगणना कराएंगे। ये आज दिन भर की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो आप सभी तक इस वीडियो में पहुंचाए हैं। वीडियो पसंद आया हो आपको तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में भी। आपका बहुत बहुत।